तो भाइयों एक एक करके पैसा जोड़ के जब हम लोग कोई नया मोबाइल या फिर स्मार्टफोन लेने जाते हैं ना, तो हमारा मन में सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि सबसे अच्छा मोबाइल कौन सा है। और ये क्वेश्चन आने का एक रीजन भी है क्योंकि मार्केट में देखोगे तो बहुत तरह का ब्रांड का आपको स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है। रियलमी है, रेडमी है, ओप्पो है, वीवो है, सैमसंग है, मोटोरोला है, वन प्लस है और भी काफी सारा ब्रांड है, टेक्नो, इन्फिनिक्स तो है ही है। और इतना सारा ब्रांड होने की वजह से हम लोग समझ नहीं पाते हैं कि कौन सा ब्रांड का स्मार्टफोन सबसे अच्छा है या फिर कौन सा मोबाइल सबसे अच्छा है। और फिर हम लोग क्या करते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं बेस्ट स्मार्टफोन अंडर जो भी आपका बजट है, या फिर यूट्यूब में सर्च करते हैं बेस्ट स्मार्टफोन अंडर जो भी आपका बजट है। लेकिन फिर भी उतना सर्च करने के बाद या फिर काफी सारा वीडियोस देखने के बाद आपका थोड़ा डाउट रह ही जाता है, क्या ये फोन सच में सही रहेगा, क्या वो फोन ले लूं या फिर नहीं लूं। तो भाई इतना टेंशन में मत रहो, आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा कि आपके लिए कौन सा मोबाइल एक्चुअली में बेस्ट है और कौन सा मोबाइल आपके लिए अच्छा है, आपको कौन सा मोबाइल लेना चाहिए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपके हिसाब से अभी के टाइम में आपको कौन सा कंपनी का मोबाइल या फिर कौन सा मोबाइल सबसे बेस्ट लगता है और क्यों लगता है, कमेंट करके बताना ताकि व्यूअर्स को पता चले कि हाँ भाई ये एक रीजन है जिसके वजह से ये वाला स्मार्टफोन अच्छा है। तो कमेंट जरूर करना। अब चलिए जानते हैं कौन सा सबसे बेस्ट है भाई। तो देखिए आपका बजट कौन सा है पहले आपको वो चूज करना पड़ेगा। आपका जो भी बजट है, दस हजार है, पंद्रह हजार है, बीस हजार है, पच्चीस हजार है, तीस हजार है, चालीस हजार है, जो भी आपका बजट है पहले वो आपको चूज करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है भाई आपका बजट आपने चूज नहीं किया और मार्केट में आप मोबाइल ढूंढने निकल गए हो। पहले आपको बजट चूज करना है, ठीक है। दस हजार बजट है तो उस हिसाब से आपको मोबाइल चूज करना पड़ेगा। अब दस हजार का बजट में कौन सा बेस्ट है वो मैं आपको बताऊंगा, कौन सा ब्रांड का मोबाइल बेस्ट है वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आप बजट चूज कर लो। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको मोबाइल में क्या कुछ चाहिए। आपको मोबाइल में कैमरा अच्छा चाहिए, आपको मोबाइल में गेमिंग करना है, आपको मोबाइल में बैटरी बैकअप अच्छा चाहिए, आपको मोबाइल में डिस्प्ले अच्छा चाहिए, या फिर आपको मोबाइल में फास्ट चार्जिंग अच्छा चाहिए। तो ये चीज आप पहले चूज कर लो कि एक्चुअली में आपका नीड क्या है, आपको क्या चाहिए स्मार्टफोन में। अब आप लोगों का मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई ये सारे जो फीचर्स आपने बताया ना, ये सारे फीचर्स अगर एक मोबाइल में रहेगा तभी तो वो मोबाइल बेस्ट होगा। लेकिन भाई किसी भी मोबाइल हर एक तरीके से बेस्ट नहीं होता है। चाहे आप किसी भी ब्रांड का स्मार्टफोन देख लो या फिर कोई भी स्मार्टफोन मार्केट से उठा लो, सारे स्मार्टफोन में कुछ ना कुछ कमियां रहता है। अगर आप कैमरा के लिए फोन ढूंढने जा रहे हो तो भाई best camera phone Google Pixel का फोन होता है, जिसका मैंने रिव्यू कुछ दिन पहले अपलोड किया था। आईफोन का भी बाप है वो फोन, क्योंकि उसमें जो कैमरा क्वालिटी निकलता है या फिर वीडियो का क्वालिटी निकलता है ना, वो भाई आईफोन पे भी नहीं निकलता है। यानी कैमरा के मामले में अगर आप नेक्स्ट लेवल का फोन ढूंढ रहे हो तो फिर गूगल का पिक्सल आपको लेना पड़ेगा। अगर आप उसका सैंपल देखना चाहते हो तो भाई मेरे चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और अगर आप गेमिंग के मामले में फोन ढूंढ रहे हो, आपको नेक्स्ट लेवल का गेमिंग करना है, तो फिर आप दूसरा ब्रांड में मत जाओ। मुझे लगता है आपको आईक्यू का फोन लेना चाहिए, क्योंकि आईक्यू जो फीचर्स प्रोवाइड करवाता है भाई गेमिंग के मामले में, वो मार्केट में किसी भी ब्रांड मुझे नहीं लगता है दे पाता है। काफी तगड़ा फीचर्स देता है सिर्फ और सिर्फ गेमिंग के मामले में। तो कैमरा में गूगल पिक्सल, और यहाँ पर गेमिंग के मामले में आईक्यू आ जाता है। अब काफी सारा भाइयों का नीड होता है भाई डिस्प्ले बेहतर चाहिए और कैमरा भी थोड़ा बहुत अच्छा हो जाएगा, चल जाएगा, तो फिर आप सैमसंग में जा सकते हो, क्योंकि सैमसंग का जो डिस्प्ले देता है भाई वो भाई नेक्स्ट लेवल का डिस्प्ले होता है। मार्केट में किसी भी ब्रांड ऐसा नहीं है कि उसका जैसा डिस्प्ले दे पाएगा, और उसमें कैमरा भी अच्छा होता है, सैमसंग का कैमरा अच्छा ही होता है। और अगर आप सोच रहे हो भाई नहीं मुझे फर्स्ट चार्जिंग तगड़ा वाला चाहिए, तो यहाँ पर काफी सारा स्मार्टफोन ब्रांड है जो कि भाई 200 वाट का चार्जर दे रहा है, 120 वाट का चार्जर दे रहा है, तो वो आप चूज कर लेना। Xiaomi भी है, वन प्लस भी है, और भी काफी सारा ब्रांड आपको मार्केट में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा जब आप फीचर्स को चूज कर लोगे ना, मुझे ये वाला फीचर्स चाहिए या फिर ये वाला फीचर्स चाहिए, तो वो चूज कर लोगे तो आपको मार्केट में मोबाइल ढूंढने में आसानी होगा, आपको ज्यादा दिक्कत नहीं करना पड़ेगा। अब दोस्तों आपका बजट कम है, क्योंकि आईक्यू का फोन थोड़ा सा महंगा रहता है, वन प्लस का महंगा रहता है, या फिर गूगल पिक्सल भी महंगा रहता है, सैमसंग भी जो भी फोन आता है अच्छा डिस्प्ले वाला वो भी महंगा ही रहता है। तो आपका बजट कम है, आप ऑलराउंडर फोन ढूंढ रहे हो, मतलब आपका बजट बीस हजार के अंदर है और आप ढूंढ रहे हो भाई एक ऐसा स्मार्टफोन जिसमें ये सारे फीचर्स हो, और इस बजट में आके यानी मिड रेंज में अंडर ट्वेंटी थाउजेंड आपको ब्रांड में ज्यादा फोकस नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर काफी सारा इन्फिनिक्स का भी फोन अवेलेबल है जो कि काफी अच्छा फीचर्स प्रोवाइड करता है। वहां पर आपको ब्रांड को नहीं देखना है, आपको फीचर्स को देखना है। जो फीचर्स आपको चाहिए या फिर उसका रिव्यू वगैरह देखो, कैमरा टेस्ट देखो या फिर गेमिंग टेस्ट देखो, जो आपको चाहिए वो भाई यहाँ पर आपको यूट्यूब में अवेलेबल हो जाता है। तो आप वो वाला चीज देखो, आपको जो चाहिए उसका टेस्ट देखो, अगर आपको वो अच्छा लगता है तो फिर वो वाला मोबाइल चूज कर लो। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा आसानी होगा कि भाई ये वाला मोबाइल सच में इस हिसाब से बेस्ट है, तो इसलिए मुझे ये लेना है। अगर आपका बजट ही कम है और आप सोच रहे हो भाई कोई ब्रांड का मोबाइल लेना है, तो फिर आप ब्रांड देखोगे ना तो फीचर्स आपको नहीं मिलेगा। तो इसलिए यहां पर आपको फीचर्स में ध्यान दो अगर आपका बजट कम है। अगर आपका बजट बीस हजार से ज्यादा है तो फिर ब्रांड देखो, और उस बजट में महंगा ब्रांड भी काफी अच्छा फीचर्स प्रोवाइड करवा देता है। तो मुझे लगता है आपको ये चीज समझ में आ गया होगा कि भाई कौन सा मोबाइल अच्छा होता है और कौन सा मोबाइल हमें लेना चाहिए। तो अगर मैं आपको अच्छे से समझा पाया ना तो वीडियो का एक लाइक करिएगा, चैनल पर अगर आप नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी काफी अच्छा अच्छा कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलेगा। और हाँ, इस वीडियो को शेयर भी करिएगा क्योंकि सबको पता चलना चाहिए कि भाई कौन सा मोबाइल बेस्ट होता है। तो मैं मिलता हूं आपको अगले कोई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।